हेलो फ्रेंड, नमस्कार। Priya spicy kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे सूजी का स्वीट डिलीशियस रेसिपी, रास्पबेरी का स्वीट सा रेसिपी। चलिए अभी शुरू करते हैं। गैस में एक सॉसपैन बैठा दी हूँ, उसमें हम चाशनी बनाएंगे। मैं इधर एक कप चीनी ऐड कर रही हूँ, लगभग 220 ग्राम का चीनी हो गया। और उसी कप में हम पानी डालेंगे। इधर मैं एक कप पानी भी ऐड कर रही हूँ। जितना चीनी लेंगे उसी हिसाब से आप पानी लेंगे। और उसको हम मिक्स कर लेते हैं। चाशनी को ज़्यादा देर तक तो पकाना नहीं है, बस मेल्ट हो जाएगा चीनी तब तक। दो इलायची तोड़ के डाल दी हूँ, उसको हम मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा Kesar भी ऐड कर रही हूँ, कलर अच्छी आएगी और उसका फ्लेवर भी बहुत ही अच्छी आएगी। यह हमारा बन के तैयार हो गई चाशनी। ये देखिए हल्का सा चिकना चिकना लगेगा, तब उसको हम साइड कर लेते हैं। और गैस में पैन चढ़ा दी हूँ, एक चम्मच देसी घी, उसको हम मेल्ट कर देते हैं। थोड़ा सा हिला देते हैं चारों तरफ से, तो जल्दी से मेल्ट हो जाएगी। ये हमारा घी हमारा मेल्ट हो गई है। उसमें हम डालेंगे एक कप सूजी, एक चौथाई कप सूजी। उसको हम फ्राई करना है। अब जिस सूजी में भी करना चाहिए कर सकते हैं, मोटा पतला कोई भी सूजी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हल्का सा फ्राई कर दीजिए, दो से तीन मिनट के लिए उसको हम फ्राई करना है। उसका जो कच्चापन है थोड़ा सा निकल जाएगी और खुशबू बहुत ही अच्छी आएगी। ज़्यादा नहीं पकाना है, बस दो से तीन मिनट। ये हमारा सूजी बन के तैयार हो गई है, लेकिन कलर चेंज नहीं हुई है, लेकिन सूजी हमारा कच्चापन है जो निकल गई है। उसमें हम एक कप दूध ऐड करेंगे। ये मैं सूजी जिस कप में ली थी उसी कप में एक कप दूध ऐड कर रही हूँ। उसको हम मिक्स कर लेते हैं और सॉफ्ट डो बना देंगे। एक मिनट के लिए पकाने से हमारा सॉफ्ट डो बन के तैयार हो जाएगी। जब हमारा पैन को छोड़ देगी सूजी हमारा बन के तैयार हो गई है, ऑलमोस्ट हो जाएगी। ये देखिए सूजी बन के हमारा तैयार हो गई है। उसको हम प्लेट में अभी निकाल देते हैं। ये प्लेट को थोड़ा सा हम चिकना बना देती हूँ। उसमें थोड़ा सा तेल या घी या जिसमें चाहिए उसको डाल के थोड़ा सा चिकना बना दीजिए और उसको डाल दीजिए। ये सूजी हमारा चिपकेगा नहीं। इस तरह तरफ से इसको फैला दीजिए। हल्का सा ठंडा हो गई है तो उसमें हम डालेंगे अभी दो चम्मच milk powder, फ्लेवर बहुत ही अच्छी आएगी। एक चम्मच maida, थोड़ा सा इलायची, हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा। सारे चीज़ों को हम मिक्स कर लेते हैं। इस तरह से हाथ से मसल मसल के आप सॉफ्ट डो बना दीजिए। जितना वो गुठली होगा वो सब निकल जाएगी, तो सॉफ्ट डो बन जाएगी। अच्छी तरह से इसे इस तरह हाथ से मसल मसल के आप सॉफ्ट डो बना दीजिए। एकदम सॉफ्ट बनना चाहिए। हम जब Rasbhari बनाएंगे तो क्रैक्स नहीं होना चाहिए, नहीं तो टूट जाएगी। जब हम उसको फ्राई करेंगे वो फट जाएगी। ये देखिए सॉफ्ट बन गई है। उसको हम Rasbhari बनाएंगे। इस तरह से हाथ से लीजिए, छोटा छोटा गोला इस तरह से गुड़ाइए। ये देखिए हमारा Rasbhari बन के तैयार हो गई है। दूसरा बना देते हैं। आप इसमें कुछ भी डिज़ाइन भी दे सकते हैं, लेकिन मैं इधर प्लेन बना रहा हूँ। ये देखिए इस तरह से आप सारे बना दीजिए। ये मैं सारे बना दी हूँ सेम प्रोसेस में। ये मेरा सारा बन के ऑलमोस्ट रेडी हो गई है। उसको चलिए अभी फ्राई करेंगे। गैस में ऑलमोस्ट मैं तेल गरम कर दी हूँ, उसको हम छोड़ देते हैं फ्राई के लिए। थोड़ा सा ज़्यादा छोड़ने से अच्छा ही होगा, एक साथ ही हो जाएगी और अच्छी तरह से फूलेगी भी, एक दूसरे के साथ में ऊपर आएंगे। तो ये देखिए मैं एक साथ ही चार पांच छोड़ दी हूँ। और अभी हम उसको छुएंगे नहीं, कुछ भी नहीं करेंगे। अभी थोड़ा सा नीचे तरफ हो जाएगी तब हम उसको पलटी करेंगे, नहीं तो हमारा Rasbhari ज़रूर टूट जाएगी। हल्का सा तेल उसके ऊपर डाल देते हैं। नीचे के तरफ से हमारा हो गई है, थोड़ा सा इसको हम पलटी कर देते हैं। ये देखिए ये हमारा फूलने लगा है। इसको पलटी अच्छे से पलटी कर दीजिए। इस तरह से हम उसको फ्राई करना है, उसका गोल्डन कलर आने तक। उसको हम लो फ्लेम में उसको फ्राई करना है, अच्छी रहेगी। ये थोड़ा सा कलर कम है और थोड़ा सा कलर आने तक उसको फ्राई करेंगे। ये हमारा बन के ऑलमोस्ट तैयार हो गई है। उसको हम निकाल देते हैं। अभी उसको हम प्लेट में निकाल देंगे। ठंडा होने के बाद हम डालेंगे चाशनी में, गरम गरम नहीं डालना है। अब दूसरे को हम फ्राई कर लेते हैं सेम प्रोसेस में। और अभी हम चाशनी में डाल देते हैं। ये हमारा हल्का सा ठंडा हो गई है। अभी हम चाशनी में डाल देंगे।
सारे डाल देते हैं और उसको हम एक घंटा के लिए रेस्ट के लिए अभी छोड़ देंगे और एक घंटा के बाद हम चेक करेंगे। यह हमारा एक घंटा हो गई है। देखिए फूल के पूरा डबल साइज़ हो गई है, कितनी अच्छी है और कितना सॉफ्ट कर लिया है हमारा चाशनी साड़ी। अभी देखिए कितनी अच्छी लग रही है। यह हम थोड़ा सा उसका ऊपर चाशनी डाल देते हैं, उसको हम कट करके दिखाते हैं। देखिए कितनी सॉफ्ट बनी है। टेस्ट आपको गुलाब जामुन जैसा आएगा। बहुत ही अच्छी और बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस रेसिपी है। इस तरह आप घर में ज़रूर बनाइए। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल का सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।